Good morning class third, it is your Hindi second video. प्यारे बच्चों, अपनी पिछली वीडियो में हमने आपका चैप्टर वन का रिवीजन करा दिया था। इस वीडियो में हम कराएँगे आपको रिवीजन ऑफ चैप्टर टू। चलिए फटाफट से ओपन कर लीजिए। ये है आपका चैप्टर टू, फ़कीर का उपदेश। ओके, ये बच्चों, इस कहानी में एक बूढ़े फ़कीर के उपदेश से एक आलसी किसान के जीवन में हुए अद्भुत परिवर्तन को दर्शाया गया है। इसका मैं सारांश आपको बता देती हूँ कि एक बार एक गाँव में एक फ़कीर आया तो उसने अपना आसन एक पेड़ के नीचे लगा लिया। तो वो फ़कीर बहुत समझदार और चालाक था, तो सब लोग उसकी, उसके पास उससे राय मांगने आया करते थे और जो वो सबको सीख देता था वो बहुत उपयोगी होती थी। तो एक बार क्या हुआ, एक गाँव में किसान भी रहता था, उसका नाम राम गुलाम भी था। तो जो उसके पास ज़मीन थी बच्चों, वो अच्छी पैदावार नहीं होती थी इस ज़मीन में, और वो सदा गरीब ही रहा राम गुलाम, क्योंकि फसल अच्छी नहीं हुई तो वो मालदार भी नहीं हुआ, उस पर बहुत सारा कर्ज चढ़ गया। तो जब उससे पैसा लेने वाले बहुत से परेशान करने लगे तो उसने क्या किया, उसने अपने तंग आकर अपनी ज़मीन जो है महाजन से जो कहा कि मैं बेच दूँगा और तब आपका कर्ज चुका दूँगा, क्योंकि वो तो खुद ज़मीन देखने जाता नहीं था, ना ही वो काम करता था, लेकिन जो नौकर थे ना उसके, बस वो जैसा चाहे वैसा ही काम करते रहते थे। और राम गुलाम को कुछ पता भी नहीं चलता था कि हमारी आखिर प्रॉब्लम कहाँ आ रही है। जब उसने ज़मीन बेच दी और उसने वो ज़मीन जिस किसान को बेची बच्चों, तो पता क्या हुआ, वो किसान बहुत मेहनती निकला। वो खेत पर खुद जाता था, खुद ही मेहनत करता था और जो जिन लोगों से वो काम करवाता था वो अपनी निगरानी में कराता था, अपने निरीक्षण में कराता था। तो उससे क्या हुआ, उसमें ज़मीन पर जो है ना अच्छी फसल हुई, बहुत पैदावार अच्छी हुई और वो मालदार हो गया। जब उसने देखा राम गुलाम ने कि यही वो ज़मीन है मेरी, जब मैं फसल करा करवाता था तो फसल होती नहीं थी और अब ये किसान इसमें फसल कर रहा है तो चौगुनी फसल हो रही है, वो कोसने लगा अपने नसीब को। तो जब वो ऐसे दुखी हो गया तो किसी ने उसे कहा कि आप भी उस फ़कीर के पास जाइए। तब वो उस फ़कीर के पास गया। फ़कीर ने कहा कि इसका उपाय हम आपको कल बताएँगे, ठीक है। राम गुलाम फिर चला गया। फिर वहाँ से जब वो उसके पास गया दोबारा दूसरे दिन, तब उसने कहा कि तुम्हारे भाग्य का भेद सिर्फ जाओ और आओ में है। वो किसान कह, जब वह किसान आओ कहता है तो तुम जाओ कहते हो, है ना, यानी कि तुम्हारी खूब, उसकी तो खूब पैदावार हो रही है और तुम्हारे खेतों में कुछ भी पैदावार नहीं हुई थी। तब राम गुलाम को कुछ भी समझ में नहीं आया। तो फकीर ने कहा कि तुम सारा जो खेती का काम था वो अपने मजदूरों पर छोड़कर फ्री हो जाते थे, रिलैक्स हो जाते थे, है ना बच्चों। तो ऐसे में तुम उनसे कहते हो कि जाओ ऐसा करो ऐसा करो, पर खुद कभी नहीं गए। लेकिन वो किसान ये कहता है कि चलो आओ मेरे साथ खेत पर चलो, और वो अपने निरीक्षण में सारा काम उनसे करवाता था, खुद भी मेहनत करता था। तभी तो मजदूर भी डर के मारो खूब मेहनत करते थे और अपनी मनमानी नहीं करते थे। और लेकिन तुम्हारे पीछे तुम्हारे मजदूर अपनी मनमानी करते थे, इसलिए <clears throat> तुम्हारे खेतों में भी खूब पैदावार नहीं हुई। अगर तुम उनसे <clears throat> जाओ छोड़कर आओ के अनुसार चलना सीखोगे तो तुम्हारे खेतों में भी खूब पैदावार होगी।
ये बात राम गुलाम ने फकीर की मान ली और आलस्य त्याग कर उसने अपने खेतों में मजदूरों के साथ जो है मेहनत करनी शुरू कर दी। तो बच्चों से क्या हुआ पता? उसके खेतों में खूब अच्छी फ़सल होने लगी और वो फिर मालदार हो गया। तो बच्चों, इससे हमें यही शिक्षा मिलती, यही सीख मिलती, यही जीवन मूल्य मिलता है कि मेहनत से ही सफलता मिलती है। ओके, अंडरस्टूड? Now see शब्द मैत्री। फकीर का मतलब होता है मुसलमान साधु, होशियार यानी चालाक, मशहूर यानी प्रसिद्ध, महाजन ब्याज पर पैसा देने वाला, खुद यानी स्वयं यानी अपने आप से, तंग यानी परेशान, भरोसा विश्वास, दुर्भाग्य बुरा भाग्य। नाउ क्या सीखा क्या जाना? बूढ़ा फकीर कैसा था? बूढ़ा फकीर बहुत होशियार था। सभी लोग फकीर के पास क्यों जाते थे? सभी लोग फकीर के पास कुछ कुछ पूछने जाते थे। ओके प्यारे बच्चों, किसकी खेती कभी अच्छी नहीं होती थी? वेरी गुड, राम गुलाम की खेती कभी अच्छी नहीं होती थी। फकीर ने राम गुलाम से दूसरे दिन क्या कहा? तुम्हारे भाग्य का भेद सिर्फ़ आओ और जाओ में है। ठीक है, अब देखेंगे यहाँ पर वाक्य सही है या गलत। एक नगर में एक बूढ़ा फकीर आया। बच्चों ये हमारा क्या है बताइए, सही है गलत? गलत है, है ना। वह बड़ा होशियार फकीर था, ये सही है। राम गुलाम खुद ही खेतों पर जाता था, नहीं ये तो गलत है ना। राम गुलाम ने अपनी पूरी जमीन बेच दी, ये गलत है। अब हम देखेंगे पाठ के आधार पर वाक्यों का सही क्रम बॉक्स में भरिए। <clears throat> बच्चों यहाँ पे कॉलम है two three four one five, पहले आप इसको सही कर लेना, ढंग से लिख लेंगे। ओके, व्याकरण बोध में देखिए, समझिए और लिखिए। हिम्मत का हिम्मती, मेहनत का मेहनती, कीमत का कीमती, शरारत का शरारती। समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाइए। जमीन का क्या होता है? भूमि। मशहूर का होता है प्रसिद्ध, डर का होता है भय, कर्ज का होता है उधार। ध्यान से मिलाएँगे। ओके प्यारे बच्चों, पाठ से नुक्ता लगे शब्दों को ढूंढ कर लिखिए। देखो जमीन, फकीर, कर्ज, फसल, कीमती। ठीक है, आगे है आपका मौखिक उत्तर दीजिए। खेत में अच्छी पैदावार कब होती है? मेहनत करने पर। वर्षा ऋतु के महीने में कौन कौन से होते हैं? जून, जुलाई और अगस्त, जो कि अब चल रहा है टाइम। ओके, सबसे अच्छा गन्ना किस देश में पैदा होता है? क्यूबा में। एक मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? मजदूर दिवस। आगे है रचनात्मक गतिविधियां बच्चों, ढूंढ कर लिखिए। खेत में पैदा होने वाले और फैक्ट्री में बनने वाले प्रोडक्ट्स। खेत में पैदा क्या क्या होते हैं? आलू, मूली, गेहूं, भिंडी और चुकंदर। और फैक्ट्री में बनने वाले हैं Maggi, ice cream, biscuit, chocolate और ब्रेड। खेल खेल में आगे है खेती से संबंधित इन चित्रों को पहचानिए और उनके नाम लिखिए। पहला है आपका ट्रैक्टर, है ना बच्चों? दूसरा है फावड़ा, तीसरा है आपका थ्रेसर और चौथा है आपका हैरो। प्यारे बच्चों, ये आपको मैंने चैप्टर टू पूरा रिवाइज करा दिया है, अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। आप इसको अच्छे से लर्न करेंगे, लिख लिख करके इसके आंसर्स देखेंगे ताकि यूनिट टेस्ट में आपसे कोई गड़बड़ ना हो। ठीक है बच्चों, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.